नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। सिंगर Jubin Nautiyal कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर लोगों का गुस्सा झेल रहे हैं। कुछ दिनों से लगातार सोशल मीडिया पर जारी ट्रोलिंग के चलते जुबिन के साथ उनकी मां भी परेशान हो गई है। Jubin Nautiyal के बैन होने की खबरों के बाद जुबिन ने बताया कि उनकी मां डिप्रेशन में आ गई है, साथ ही उनका परिवार बैन के ट्रेंड से परेशान है। जुबिन ने हाल ही में दिए एक इंटरव्यू में कहा, मुझे नहीं पता कि ये सब यहाँ तक कैसे पहुँचा। मेरी मैनेजमेंट टीम और हरजिंद्र सिंह के बीच करार हुआ था। मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं है। मुझे एंटी नेशनल कहना उचित नहीं है। इन खबरों के बाद से मेरी माँ डिप्रेशन में है। ये बात शुरू हुई इससे कि दरअसल अगस्त के महीने में Jubin Nautiyal के मैनेजमेंट ने हरजिंदर नाम के एक व्यक्ति के साथ कॉन्सर्ट साइन किया था। 23 सितंबर को अमेरिका में इस कॉन्सर्ट का आयोजन किया जाना था। इस कॉन्सर्ट का पोस्टर जैसे ही सोशल मीडिया पर आया तो बवाल मच गया। कई लोगों ने हरजिंदर सिंह का नाम खालिस्तान समर्थकों से जोड़कर भी देखा। इसके बाद लगातार विवाद बढ़ता गया। देखते ही देखते ट्विटर पर कॉन्सर्ट का पोस्टर वायरल हो गया। साथ ही जुबिन का नाम ट्विटर पर ट्रेंड करने लगा। साथ ही लोगों ने बैन करने और गिरफ्तार करने तक की मांग कर डाली। जुबिन ने कहा है कि ऑर्गेनाइजर के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। तत्काल प्रभाव से कॉन्सर्ट रद्द कर दिया गया है। मैं किसी भी ऑर्गेनाइजर को नहीं जानता हूं। मुझे तो पता भी नहीं था कि ये सब यहां तक कैसे पहुंच गया। पैड पोस्ट से खबरें आने शुरू हुए, किसी ने भी मुझसे नहीं पूछा। इसके साथ ही जुबिन ने ट्वीट कर लोगों से अफवाह पर भरोसा ना करने की अपील की। जुबिन ने कहा, मैं पिछले समय से लगातार यात्रा कर रहा हूं। इस महीने भी शूट करता रहूंगा। अफवाहों पर ध्यान ना दें, मैं अपने देश से प्यार करता हूं। पर इसी बीच उनके बैन की बातों से साथ ही एंटी नेशनल बोलने पर उनकी मां डिप्रेशन में चली गई। साथ ही गिरफ्तारी तक की बात पहुंच गई, जिस पर जुबिन ने तोड़ी चुप्पी और कहा कि मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूं। कभी-कभी हमें चीज़ें पता नहीं होती और हम चलते चले जाते हैं। वही हुआ इनके साथ भी। पर उम्मीद है कि मामला यहीं थमे और उनकी मां डिप्रेशन से बाहर जल्द आए। बाकी खबरों के लिए आप हमारे website W W W dot the J B T dot com को लॉगिन कर सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए janbhawanatimes. नमस्कार।